Hello everyone, welcome back to Learnolet. तो कल फाइनली जो है आपका 19 जून को mh nursing CET 2024 का जो result है वो डिक्लेयर होने वाला है। सो CET Cell ने ऑफिशियल एक नोटिस न्यू रिलीज किया है, उसमें आपकी जो डेट्स है result के वो मेंशन है। मैंने आपको बताया था कि एक दो दिन में जो है CET cell new notice release करेगा। सो फाइनली CET Cell ने आज न्यू नोटिस रिलीज किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो 18 जून को आज ही जो नोटिस है वो पब्लिश हुआ है। So notice number 9 mh nursing CET 2024 declaration of result. Okay, so यहाँ पर आप देख सकते हो the result of MH nursing CET 2024 will be published on 19/6/2024। तो 19 जून को जो है मतलब कल आपका जो result है वो डिक्लेयर किया जाने वाला है। The result will be available in candidates login. तो result को कैसे चेक करना है वो भी हम देखेंगे। सो कैंडिडेट्स लॉगिन में result 19 जून को अवेलेबल होगा, टाइमिंग भी हम डिस्कस कर रहे होंगे, ठीक है। सो ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है कि 19 जून को आपका result डिक्लेयर होगा, ठीक है। सो result चेक करने के लिए आपको सिंपली आना है आपके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर मेंशन किया है देखो, all the candidate should visit CET cell official website that is W W W dot maha C E T dot O R G. Okay, so इस वेबसाइट के ऊपर आना है। ओके, तो मैं वेबसाइट को ओपन करता हूँ। सो, जैसे वेबसाइट ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Result जो है वो दो तरीके से डिक्लेयर किया जा सकता है, जैसा MHT CET के result के टाइम पर हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन ये हो सकता है result डाउनलोड करने का, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोड स्कोर कार्ड। इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा और आपको यहाँ पर download score card of MH nursing CET ऐसा ऑप्शन आ सकता है। ये पहला ऑप्शन है result चेक करने का, ऐसा CET Cell कर सकता है। सेकंड ऑप्शन है जो रेगुलर रहता है, जैसे कि आपको यहाँ पर कैंडिडेट्स registration के ऊपर क्लिक करना होता है, उसके बाद आपका जो ईमेल आईडी है एंड जो पासवर्ड है उसको एंटर करना होता है। जैसे आप email ID and password enter करोगे, ठीक है, मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ। तो जैसे आप email ID and password enter करोगे तो आपके सामने ऐसा आपका जो डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। तो डैशबोर्ड के सेक्शन में आपको यहाँ पर स्कोर कार्ड का जो ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे मेडिकल एजुकेशन के सेक्शन में यूजी के अंडर आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा result डाउनलोड करने का। जैसा आप ऊपर देख रहे हो ना, पीसीबी एंड पीसीएम का जो यहाँ पर result है स्कोर कार्ड वो अवेलेबल है। सेम ऐसा आपका मेडिकल एजुकेशन में mh nursing CET का जो है वो ऑप्शन आ जाएगा। सो ये सेकंड ऑप्शन है और ऐसा भी हो सकता है कि CET Cell सो यहाँ से भी डाउनलोड करने का ऑप्शन दे सकता है, ठीक है। अब बात आती है कि result कब डिक्लेयर होगा। सो देखो गाइस, 19 जून को कभी भी result डिक्लेयर हो सकता है, 12 बजे के बाद कभी भी हो सकता है, ठीक है। सुबह भी हो सकता है, शाम को भी हो सकता है, जैसा MHT CET का 6 बजे हुआ था, और नर्सिंग CET का हो सकता है कि 12 बजे के बाद कभी भी डिक्लेयर हो, ठीक है। लास्ट टाइम 12 बजे तक स्टूडेंट्स वेट किए थे बट result डिक्लेयर नहीं हुआ था। सो देखते हैं 12 बजे के बाद हो या फिर कभी भी हो, result जब डिक्लेयर होगा सो एक मिनट का वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा कि result डिक्लेयर हो चुका है, जाके चेक करो। ओके, और पॉसिबल होता है तो मैं कल लाइव भी आऊंगा result चेक करने के लिए, ठीक है। सो गाइस, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने के बाद आपकी जो न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो मिलेंगे और एडमिशन का सारा काउंसलिंग का process absolutely free of cost आपको इस यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाला है।
तो सब्सक्राइब करोगे तभी जो काउंसलिंग है उसका आप फ्री में बेनिफिट ले पाओगे, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल के ऊपर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।